हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? मैं तुषार Study Rumble पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। चलिए शुरू करते हैं आज के सेशन। और देखिए आज की इस सेशन में कवर करेंगे Reasoning का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसका नाम है calendar. देखिए मैंने कुछ नया करने की कोशिश भी करी आज ताकि आपसे एक लाइव इंटरेक्शन हो पाए। इससे पहले हम नॉर्मल पेन टैप पर क्लासेस होती थी, बट आज मैं खुद भी एक लाइव फॉर्म में आपके सामने हूँ जिसमें आप मेरे को देख भी सकते हैं। इससे क्या होगा, हमारे इंटरेक्शन ही बेटर होगा, क्योंकि Reasoning कुछ समझाना होता है और समझाने के लिए एक इंटरेक्शन होना जरूरी है। तो एनीवेज देखिए मैंने ये सोचा है कि इन मंथ ऑफ मार्च में आपको इतना सिखा दूंगा Reasoning में कि आप आराम से किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन करें जहाँ पे Reasoning आती है तो आप इजीली 90 टू 95% अटेम्प्ट कर पाएंगे एग्जाम में सही सही, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं इस सेशन को। बच्चों की डिमांड भी क्या थी कि सर आप calendar से शुरू करिए पढ़ाना। तो एनीवेज शुरू करते हैं इस सेशन को। देखिए जनरली calendar में तीन टाइप के आपके सवाल हैं। टाइप वन आपके सामने लिखा हुआ ही है, कंडीशनल क्वेश्चन होता है पहला। इसमें क्या होता है कि आपको दे देगा भाई फर्स्ट मार्च को संडे है, बताना है, या दो फरवरी को क्या होगा अगले साल में, या तीन फरवरी को अगले साल में क्या होगा। इस तरह के क्वेश्चन होते हैं जिसमें कंडीशन आपको गिवन होती है। सेकंड टाइप होता है रिपीटिशन ऑफ द ईयर, यानी मान लेते हैं क्वेश्चन इस तरह से आएगा कि भाई 2004 में आ, 4 फरवरी को फ्राइडे है, 2004 में 4 फरवरी को फ्राइडे, तो बताना है फिर दोबारा किस साल में अगेन 4 फरवरी को ही फ्राइडे पड़ेगा, यानी सेम ईयर, या आप कह सकते हैं सेम calendar रिपीट होगा। इस तरह का क्वेश्चन आता है। फिर थर्ड टाइप होता है जो मेजर टाइप है आपका, वो है, मतलब ये तीन मेजर है मैं बता रहा हूँ आपको कि तो थर्ड टाइप आपका फिर क्या है, वो है रियल calendar बेस्ड, ठीक है। जो रियल calendar पे क्वेश्चन आता है उसमें क्या होता है, आपको कुछ कोड्स वगैरह पता होने चाहिए, कुछ न्यूमेरिकल वैल्यूज पता होनी चाहिए, लाइक सेंचुरी का कोड क्या होता है, मंथ का कोड क्या होता है। तो इस तरह के कुछ कोड्स वगैरह होते हैं वो आपको पता होंगे तो आप easily real calendar based questions भी कर सकते हैं। तो फिलहाल आज के सेशन में मैंने दो टाइप्स आपके कवर करें जो मेजर है, क्योंकि जनरली क्वेश्चंस भी इन्हीं दो मेजर टाइप से आता है। रियल calendar को जो हम कवर करेंगे वो नेक्स्ट सेशन में कवर करेंगे, क्योंकि इसमें आपको क्या कोड वगैरह पढ़ने होंगे और मैं चाहता हूँ कि कोड्स आपको एक नए फ्रेश सेशन में पढ़ाए जाएं, ठीक है। चलिए एनीवेज बहुत ज्यादा बातें होंगी, शुरू करते हैं इस सेशन को। तो देखिए टाइप बना आपका कंडीशनल क्वेश्चन। देखिए कंडीशनल क्वेश्चन में क्या होता है, आपको कुछ डेटा गिवन होता है तो उसको आप सॉल्व कैसे करेंगे, इसके तीन मेजर स्टेप हैं। पहले आप क्या करते हैं, आप पहले देखते हैं total number of days in given duration. मान लेते हैं 2007 से लेके 2009 तक का मेरे से बोला गया, तो हम डेज काउंट कर लेते हैं, काफी अच्छे डेज काउंट कर लेते हैं और उसको फिर आप क्या करेंगे, 7 से डिवाइड करेंगे। जो भी रिमाइंडर आएगा उसमें आता है उसको, जैसे मान लेता है ट्यूसडे, मान लेते हैं रिमाइंडर मेरा आया, फिर आज ट्यूसडे मान लेते हैं रिमाइंडर आया 2, तो मैं क्या करूंगा ट्यूसडे में 2 दिन आगे चला जाऊंगा। अगर मान लेते हैं 2 रिमाइंडर आ रहा है तो 2 दिन आगे चला जाऊंगा। कल को मान लेते हैं आप कहेंगे सब्ट्रैक्ट कब करा जाता है, देखिए मान लेते हैं मेरे से 2016 का दिन दिया है और मेरे से पूछा है 2012 का दिन, तो अब मैं क्या करूंगा सब्ट्रैक्ट करूंगा पीछे की तरफ, ठीक है। तो आपको एक बात ध्यान रखना है कि सब्ट्रैक्ट कब करते हैं, जब आप पीछे की तरफ चलते हैं और ऐड कब करते हैं, जब आगे की तरफ चलते हैं। जैसे 2012 से अगर 2016 तक का मेरे से दिन पूछा जाएगा, यानी फॉरवर्ड डायरेक्शन में अगर ईयर्स है तो हम, अ, ऐड करते हैं, और अगर रिवर्स डायरेक्शन में ईयर्स गिवन है तो हम सब्ट्रैक्ट करते हैं। यहाँ तक बात क्लियर है, I hope यहाँ तक आपको बात क्लियर भी हो रही होगी। अब आगे बढ़ते हैं। अच्छा यहाँ पे देखिए कमाल की बात मैं आपको बताता हूँ, काफी बच्चे गलती क्या करते हैं, जो सेंचुरी का ईयर होता है, जैसे कि 1900 है, या फिर 2000 है, या मान लेते हैं 1800 है। जो इस तरह के सेंचुरी के ईयर्स होते हैं, बच्चे यहाँ पे क्या करते हैं, जब लीप ईयर निकालते हैं ना तो यहाँ पे फोर से डिवाइड करते हैं। ये गलत चीज़ है बेटा, ठीक है। आपको जब भी सेंचुरी का अगर पता लगाने की वो लीप ईयर होगी या नहीं होगी तो आपको 400 से डिवाइड करना होता है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर अगर आप 1900 को 400 से डिवाइड करेंगे तो डिवाइड नहीं होगा पूरी तरह से, यानी ये लीप ईयर नहीं होगा, ठीक है। अब बच्चे क्या करते हैं, क्वेश्चन करते हैं ध्यान नहीं लगाते, इसको भी फोर से डिवाइड करेंगे। अब फोर से डिवाइड करेंगे तो होगा ही क्या अगर नाइनटीन हंड्रेड डिवाइड, ठीक है। तो बट एक्चुअली में तो लीप ईयर नहीं है, नहीं आप चेक भी कर सकते हैं नाइनटीन हंड्रेड लीप ईयर नहीं था, यानी यहाँ पे फेब्रवरी में ट्वेंटी एट ही डेज थे, जब कि दो हज़ार जो है यानी टू थाउजेंड है, इसे अगर आप फोर हंड्रेड से डिवाइड करेंगे तो आपको क्या मिलेगा, एक लीप ईयर मिलेगा ही मिलेगा, क्योंकि ये फोर हंड्रेड से पूरी तरह से डिवाइड हो जाता है। तो आपको इसका ध्यान रखना है कि जो सेंचुरी का ईयर होता है, अगर उसका आपको पता लगाना है कि वो लीप ईयर है या नहीं है, तो उसमें आपको फोर हंड्रेड से ही डिवाइड करना होता है, ठीक है। अब आप बोलेंगे कि सर बाकी में हमें ये सब करना पड़ेगा, ये तीन स्टेप्स आपने लिखवाए कि डेज काउंट करेंगे, ये मैंने आपको समझाने के लिए लिखवाया। अभी देखिए आप इसको जो हमें बहुत शॉर्ट कर देंगे, ठीक है। आप आगे बने रहिए मेरे साथ, आप देखेंगे बहुत मजा आएगा आपको इसको करने में। चलिए आगे चलते हैं और देखते हैं कुछ और बातें जिन्हें हम क्वेश्चंस के थ्रू जानेंगे, ठीक है। जैसे कि देखिए पहली बात जो हम जानेंगे इस क्वेश्चन के थ्रू क्या है, जैसे मान लेते हैं आपको गिवन है कि फर्स्ट जैन 2001 को आपका ट्यूसडे है। गिवन क्या है कि फर्स्ट जैन 2001 को आपको क्या है, ट्यूसडे है। आपसे पूछा ही जा रहा है कि आपको बताना है कि फर्स्ट जैन 2002 को क्या होगा, यानी फर्स्ट जैन 2002 को क्या होगा, आपसे ही पूछा जा रहा है, कोई बड़ी बात तो नहीं है, बहुत सिंपल बात है। लिख लेते हैं कि भाई फर्स्ट जैन 2001 को मेरा क्या है, आपका ट्यूसडे, ठीक है, ये आपको गिवन है, यहाँ तो कोई डाउट तो नहीं। फिर आपसे ये बोल रहा है कि बताना है आपको फर्स्ट जैन 2002 में आपका क्या डे पड़ेगा, ये आपसे पूछ रहा है। तो अब एक बात बताइए, फर्स्ट जैन से लेके 2001 से और फर्स्ट जैन 2002 तक आपके कितने डेज होगा? बोलेगे सर पूरे एक साल ही तो हो गया और लीप ईयर ये है नहीं, तो आप कहोगे सर 365 डेज हो गए, हो गए। यानी इस ये जो पीरियड है इसमें मेरे कितने डेज हैं, इसमें मेरे 365 डेज। यहाँ तक बात क्लियर है। अगर मैं 365 को 7 से डिवाइड करूंगा, अगर मैं 365 को 7 से डिवाइड करूंगा तो क्या आएगा मेरे पास, आप बोलेंगे सर यहाँ पे रिमाइंडर आपका 1 बच जाएगा, रिमाइंडर क्या बचेगा, 1 बच जाएगा, 364 तक पूरा डिवाइड हो जाएगा। तो आप बोलेंगे यहाँ पे रिमाइंडर कितना आ रहा है आपका, 1 आ रहा है। रिमाइंडर 1 आने का मतलब क्या है कि मैं ट्यूसडे में एक दिन आगे चला जाऊंगा और इसमें अगर प्लस वन कर दूंगा तो यहाँ पे मेरा डे क्या आएगा, वेडनेसडे आ जाएगा। बात क्लियर है यहाँ तक, कोई डाउट तो नहीं है आपको यहाँ पे। यानी यहाँ से आप एक कंक्लूजन कह सकते हैं कि सर अगर नॉर्मल मेरा ईयर होता है, अगर मेरा कोई नॉर्मल ईयर है तो जैसे मैं नेक्स्ट ईयर में जाऊंगा, जैसे मेरे एक साल कंप्लीट होगा तो मेरा एक दिन आगे बढ़ जाऊंगा, ठीक है। यहाँ पे लिख लीजिए, यहाँ पे आप एक नोट बना के लिख लीजिए कि in a normal year one day increases on successive year, यानी जैसे आप एक साल आगे बढ़ेंगे आपका एक दिन बढ़ जाता है। यानी जैसे ट्यूसडे तो वेडनेसडे हो जाएगा, वेडनेसडे तो थर्सडे हो जाएगा। अगर दो साल आप आगे बढ़ेंगे तो ट्यूसडे से कितना हो जाएगा आपका, थर्सडे हो जाएगा, डायरेक्ट दो दिन आगे बढ़ जाएंगे आप। तो यहाँ पे लिख लीजिए इन नॉर्मल ईयर, नॉर्मल का मतलब है ये है कि बच्चों लीप ईयर नहीं, यानी फरवरी में 28 डेज हैं। इन नॉर्मल ईयर लिख लीजिए यहाँ पे कि वन डे इंक्रीज हो जाता है आपका, वन डे इंक्रीज, ठीक है।
वन डे इंक्रीज, ठीक है, जब आप सक्सेसिवली आगे बढ़ते हैं। यहाँ तक बात क्लियर है आपको। अच्छा, यहाँ से एक और बात आपको बतानी चाहिए, जैसे अगर ये तो नॉर्मल ईयर की बात है, कल को अगर लीप ईयर होगा तो आप समझ रहे हैं कि लीप ईयर में मेरे कितने होते हैं, 366 डेज हो जाते हैं। पता है ना आपको लीप ईयर में कितने होते हैं, 366 होते हैं। लेकिन जैसे अगर आप सेवन से डिवाइड करेंगे तो 364 तक पूरा जाएगा और रिमाइंडर कितना बचेगा, प्लस का टू। रिमाइंडर प्लस का टू इसलिए बोल रहा हूँ बच्चों ताकि आपको ध्यान रहे कि आपको प्लस में चलना है, यानी आगे चलना है, क्योंकि अभी हम आगे ही चल रहे हैं, ठीक है। बाकी रिमाइंडर में आप प्लस और माइनस ना लगाएं तो कोई बड़ी बात नहीं, ठीक है। अगर आपको कॉन्सेप्ट क्लियर है कि हम आगे बढ़ते हैं तो प्लस करते हैं और पीछे जाते हैं तो नेगेटिव करते हैं, तो कोई दिक्कत की बात है नहीं। तो एनीवेज अगर आप लीप ईयर की बात करें तो आप देख रहे हैं कि यहाँ पे दो दिन बढ़ रहे हैं आगे आप, यानी अगर आज ट्यूसडे और मुझे अगले मान लो लीप ईयर पड़ता है और अगले साल बताना है कि क्या पड़ेगा सेम डे पर दिन, तो आप बोलेंगे सर आप दो दिन आगे चले जाओ, यानी अगर आप ट्यूसडे आप बता रहे हो तो अगला अगर लीप ईयर पड़ेगा तो आपका जो अगला आ, साल में जो डे पड़ेगा वो क्या पड़ेगा आपका, वेडनेसडे थर्सडे, थर्सडे पड़ेगा। बात क्लियर है यहाँ पे, यहाँ तक बात क्लियर है, कोई दिक्कत तो नहीं है। देखिए मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ आपको हर एक बात क्रिस्टल क्लियर करने की कि अगर देखिए लीप ईयर होगा तो दो दिन आगे बढ़ जाते हैं और अगर नॉर्मल ईयर होगा तो प्लस वन डे करेंगे, यानी एक दिन आप आगे बढ़ जाएंगे। बात क्लियर है यहाँ तक, कोई डाउट तो नहीं है। चलिए एक और क्वेश्चन के माध्यम से जानते हैं एक और बात जो आपकी काफी काम आती है क्वेश्चन को करने में। अब यहाँ पर देखिए इस क्वेश्चन के माध्यम से हम एक और बात जानेंगे। जैसे आपको यहाँ पे गिवन है कि फर्स्ट जन 2001 को क्या मंडे है, आपसे पूछा ही जा रहा है कि बताइए 31 दिसंबर 2001 को क्या होगा, यानी अगर फर्स्ट जन 2001 को मंडे है तो 31 दिसंबर 2001 को क्या होगा, 2001 में क्या पड़ेगा आपका डे। तो देखिए आप अगर बात करें जैसे फर्स्ट जन है और 2001 है और 31 दिसंबर 2001 इसके पीछे कितने डेज होंगे, आप बोलेंगे सर 364 डेज होंगे। क्या होंगे, 364 डेज होंगे। बात क्लियर है। अब वो होता है 364 तो 7 से पूरा डिवाइड हो जाएगा, यानी रिमाइंडर मेरा क्या आएगा, जीरो आएगा। अगर रिमाइंडर जीरो आएगा मेरा तो यानी एक भी दिन आगे नहीं बढ़ेगा, यानी मंडे का मंडे रहेगा। तो ऐसे आप एक बात और कह सकते हैं कि सर अगर नॉर्मल ईयर होगा, अगर नॉर्मल ईयर होगा तो हमारा जो लास्ट एंड फर्स्ट डे होता है उस ईयर का वो सेम होता है। यहाँ पे लिख लीजिए एक बात और मार्क करके कि normal year, in normal year, अब यहाँ लिख लीजिए फर्स्ट, सेकंड सही से लिख देता हूं मैं, फर्स्ट एंड लास्ट, ठीक है, दे आर सेम, यानी अगर मंडे है तो मंडे रहेगा, ट्यूसडे तो ट्यूसडे रहेगा। अच्छा अगर लीप ईयर की कहानी होगी तो क्या होगा, आप बोलेंगे सर एक दिन बढ़ जाएगा, यानी अगर फर्स्ट जन 2001 जैसे मान लेते हैं अगर लीप ईयर होता और मंडे था तो इसका जो लास्ट डे होता है क्या होता है, वो ट्यूसडे हो जाता है। बात क्लियर है। हालांकि 2001 लीप ईयर नहीं है, ये बात आपको भी पता है, 2004 जैसे लीप ईयर है, लेट से कि फर्स्ट जन 2004 को फ्राइडे है, तो अगर मुझे बताएं कि 31 दिसंबर 2004 को क्या होगा तो आप बोलेंगे यहाँ पे क्या होगा, ये मेरा होगा आ, एक दिन आगे बढ़ जाएंगे सैटरडे हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब आगे चलते हैं और देखिए इतनी सारी हमने बातें जानी, इनका एक कंक्लूजन निकालते हैं आराम से, ठीक है, क्योंकि आपको हर बार डेज तो काउंट नहीं करने हैं ना, तो इसका एक कंक्लूजन निकालते हैं बहुत आराम से, ओके। तो देखिए कंक्लूजन क्या है, देखिए जितने आपके ईयर्स आते हैं बीच में आप सिंपली उसमें डेज काउंट कर लीजिए। जैसे अगर मान लेते हैं, जैसे यहाँ पे लिखा कि just simply add the days as the number of years are given, ठीक है।
ठीक है, जैसे मान लेते हैं 2000 की बात कर रहा हूँ, मैंने बोला भाई फर्स्ट जनवरी 2000 को आपका कोई डे पड़ता है और आपको बताना है कि भाई 2010 में आपका कौन सा दिन पड़ेगा उसी तारीख को। तो आप बोलेंगे सर बीच में 10 ईयर आ रहे हैं, 10 ईयर आ रहे हैं, 10 ईयर आ रहे हैं, तो आप 10 नंबर ऐसे ऐड कर लीजिए, प्लस 10 डेज ऐड कर लीजिए। इसके अलावा इसके जो बीच में लीप ईयर आएंगे उनको भी आप ऐड कर लीजिए एक्स्ट्रा। जैसे 2010 से और 2000 के बीच में कितने आ रहे हैं, 2 लीप ईयर आ रहे हैं, ठीक है। 2000 से लेकर 2010 के बीच में कितने हैं, 2 लीप ईयर हैं, तो 2 आप यहाँ पे ऐड कर लेंगे तो टोटल कितना आएगा, 12 डेज आ जाएंगे। और 12 डेज को आप क्या करेंगे, 7 से डिवाइड करके फिर आंसर निकाल लेंगे, ठीक है, जो भी आपका रिमाइंडर आएगा। ओके, तो इस तरह से आपको प्रोसीड करना है। बात क्लियर है, यहाँ पे कोई डाउट तो नहीं है? डाउट हो तो आप एक बार कमेंट सेक्शन में लिख देना। तो देखिए जैसे यहाँ पे क्वेश्चन देख लेते हैं जिससे आपको इस बात का जो ये मैंने समझा है मतलब समझ में आ जाए। जैसे 5 जुलाई यानी फिफ्थ जुलाई 1990 को आपका फ्राइडे है, ठीक है। आपसे पूछा है फिफ्थ जुलाई 1997 में कितने आप मतलब कौन सा डे पड़ेगा आपका, ठीक है। तो देखिए 1990 से लेकर 1997 तक कितने आ रहे हैं आपके, 7 ईयर्स तो ये हो गए, यहाँ तक बात क्लियर है। और देखिए जुलाई से जुलाई चल रहा है, यानी पूरा पूरा ईयर काउंट हो रहा है यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे 7 डेज तो ये हो जाएंगे आपके प्लस 7। बात क्लियर है, यहाँ पे कोई डाउट तो नहीं है। इसके बाद देखिए आप, आप बोलेंगे सर 5 जुलाई 1990 से लेके 5 जुलाई 1997 तक मेरे 2 तो लीप ईयर आएंगे, ठीक है, तो आप इसमें प्लस 2 भी कर लो, ठीक है। अब देखिए जिन बच्चों का मैथ अच्छा है ना वो डायरेक्ट यहाँ पे कहेंगे सर 2 ही रिमाइंडर आएगा, क्योंकि 7 प्लस 2 9 होता है और 7 तो पूरा कट ही जाएगा ना इसमें। मतलब जिन लोगों को थोड़ा मैथ अच्छा है, जिनका एप्टीट्यूड अच्छा है, वो तो डायरेक्ट बोल देंगे सर यहाँ पे 2 ही रिमाइंडर है। यानी इस बाकी जो उन बच्चों का एप्टीट्यूड थोड़ा तो बहुत वीक है तो आप यहाँ पे ऐड कर लीजिए 9 और फिर 9 को डिवाइड कर लीजिए 7 से, तो आप देखेंगे रिमाइंडर कितना आएगा आपका 2 आ जाएगा, ठीक है। 2 रिमाइंडर का मतलब है कि मुझे फ्राइडे में 2 दिन अब आगे बढ़ना है, तो फ्राइडे में अगर मैं प्लस 2 डेज दिन आगे जाऊंगा तो देखिए क्या आ जाएगा, सैटरडे और फिर संडे, तो संडे का हो जाएगा आपका डे हो जाएगा। यहाँ तक बात क्लियर है, यहाँ तक कोई दिक्कत तो नहीं है आपको? I hope कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका कि 10 जैन 2016 हैज वेडनेसडे, यानी 10 जनवरी 2016 को क्या था, वेडनेसडे था। तो आपसे पूछ रहा है कि बताइए कौन सा दिन पड़ेगा 10 जैन 2004 को, यानी 10 जनवरी 2004 को कौन सा दिन पड़ेगा। तो देखिए 2016 से लेके अब देखिए आप पीछे चल रहे हैं, आगे ना नेगेटिव वाली सिचुएशन आ चुकी है कि आप अगर 2016 से अगर 2004 के पहले पीछे जाएं, ठीक है, देखिए पूरा पूरा साल काउंट है, 10 जनवरी से 10 जनवरी तक की बात है, यानी पूरा पूरा साल काउंट होगा, पहली चीज तो ये आपका। तो देखिए आप बोलेंगे कितने साल आ रहे हैं बच्चे यहाँ पे, आप बोलेंगे सर 12 साल तो ये आ गए, 12 ईयर्स आ रहे हैं यहाँ पे, ठीक है, यहाँ तक कोई डाउट नहीं है। इसके अलावा अगर आपसे पूछे बच्चों लीप ईयर कितने पड़ेंगे, जैसे 2004 से 2016 के बीच लीप ईयर कितने पड़ेंगे, आप बोलेंगे सर यहाँ पे टोटल 3 लीप ईयर पड़ेंगे। मैं पूछूं कौन कौन से, आप बोलेंगे सर 2016 वाला तो लीप ईयर काउंट नहीं होगा, यहाँ पे फरवरी लगा ही नहीं है। लेकिन अगर इससे पहले आप चलें तो 2012 है, तो 2008 है और फिर 2004 है, तो आप बोलेंगे सर इसमें प्लस 3 लीप ईयर और कर दो आप। मैं पूछूंगा कितना आ गया, आप बोलेंगे सर 15 आ गया। अब देखिए अगर ये 15 आ गया, इसको आप अगर 7 से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर कितना बचेगा आपका, रिमाइंडर बचेगा कितना 1, रिमाइंडर कितना आ रहा है आपका 1 आ रहा है। लेकिन देखिए आपको टाइम में पीछे जाना है, 2016 से 2004 की तरफ आप जा रहे हैं, पीछे जा रहे हैं, तो क्या करना पड़ेगा, डे भी माइनस वन करना पड़ेगा। यानी वेडनेसडे में अगर आप माइनस वन करेंगे तो आपका आंसर कितना आ जाएगा, आपका आंसर आ जाएगा ट्यूसडे। यहाँ तक बात क्लियर है आपको?
यानी अगर आप पीछे जाएंगे ईयर्स में तो आपको डेज को सब्ट्रैक्ट करना होता है, ठीक है। चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, इफ 28 फरवरी 1896 को क्या थर्सडे है आपका, आपसे पूछ कर रहा है 28 फरवरी 1904 को क्या होगा। देखिए पूरा पूरा ईयर काउंट होगा अगेन। तो आप एक बहुत छोटी सी बात बताइए, 1896 से लेके 1904 तक आपके कितने पहले नॉर्मल ईयर्स बैठ रहे हैं? आप बोलेंगे सर टोटल नॉर्मल ईयर्स मेरे कितने बैठे हैं, 8 बैठ रहे हैं। तो यहाँ पर आप प्लस एट लिख लीजिए, ठीक है। अब देखिए बीच में एक 1900 पड़ेगा आपका। बच्चे यही गलती क्या करते हैं, उसको लीप ईयर मान लेते हैं, 4 से डिवाइड करके देख लेते हैं, जबकि वो गलत चीज़ है बिल्कुल। उसमें मैंने आपको बताया था क्या करना है, 400 से डिवाइड करेंगे और 1900 400 से जाएगा नहीं तो वो लीप ईयर नहीं काउंट होगा, ठीक है। यहाँ तक बात क्लियर है। तो एनीवेज देखिए कितने लीप ईयर बनेंगे आपके। आप बोलेंगे सर एक ही लीप ईयर बनेगा, कैसे? मैं कहूँगा बच्चे देखो 1896 तो निकल गया आपका, 28, देखिए यहाँ भी एक बात आपको बताना चाहिए, जैसे 28 फरवरी वो दिन काउंट नहीं होगा आपका, काउंट होता है आपका नेक्स्ट डे से, जो आपका 1 मार्च होगी वहां से काउंट करेंगे आप डेज को, ठीक है। और 28 फरवरी तक काउंट करेंगे, इस तरह से काउंटिंग होती है, आपको बताऊंगा डेज इस तरह से चलते हैं। तो मैं पूछूंगा बच्चे इसमें कितने लीप ईयर आ रहे हैं, आप बोलेंगे भैया इसमें केवल एक ही लीप ईयर आ रहा है मेरा, वो कौन सा होगा 1904 वाला, यानी एक इसमें लीप ईयर होगा। तो आप बोलेंगे सर यहाँ पर टोटल 9 डेज आ गए। अब 9 डेज आ गए, इसका मतलब क्या रिमाइंडर मेरा कितना आएगा, अगर 7 से डिवाइड करूंगा तो रिमाइंडर कितना आएगा मेरा 2 आएगा। अगर 2 रिमाइंडर आएगा तो उसमें प्लस टू कर देता हूँ मैं आगे, क्योंकि आगे चले तो थर्सडे का फ्राइडे और सैटरडे, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा आपका सैटरडे आंसर हो जाएगा। यहाँ तक बात क्लियर है, आई होप यहाँ तक आपको कोई डाउट नहीं होगा, ठीक है। अब चलिए आगे चलते हैं और कुछ और नई बातें जानते हैं, ठीक है, जिससे आपका लाइक कह सकते हैं जो क्वेश्चन करने का तरीका है वो बदल जाएगा बिल्कुल, ठीक है। देखिए अब यहाँ पे ना मैं आपको एक बात थोड़ा और समझाना चाहूंगा इस क्वेश्चन को करने से पहले। देखिए जैसे जो मंथ होते हैं, जैसे जनवरी का मंथ है, जैन है, मैं पहले मंथ लिख लेता हूँ सारे आपके, फिर फेब्रवरी है, फिर मार्च है, ऐसी फिर आपका अप्रैल होता है, फिर होता है आपका मई, फिर होता है आपका जून, ठीक है, फिर होता है आपका जुलाई, फिर अगस्त, ऐसी सो ऑन आप चलते रहेंगे। अब देखिए कई बार क्या होता है ना, आपको परफेक्टली ईयर नहीं मिलेगा। जैसे अब तक हम क्या कर रहे थे, टेंथ जैन से लेकर टेंथ जैन की थी डेट, ट्वेंटी एट फेब से लेकर ट्वेंटी एट फेब तक की थी डेट, तो आपको इतनी दिक्कत नहीं होती है ना मंथ वगैरह काउंट करने में। लेकिन अब क्या बार क्या होता है, आपको पता है क्वेश्चन जैसे आप क्या गिवन है, फिफ्थ जून 2005 को संडे है, आपसे 9 जुलाई पूछा, 5 जून से लेकर 5 जून 2008 तक की बात नहीं है, कुछ दिन आगे ही बढ़ गए हैं, ठीक है, यानी कुछ मंथ्स का डिफरेंस आ रहा है। तो देखिए मंथ्स में क्या होता है, काफी सारे बच्चे क्या करते हैं मंथ्स के डेज काउंट करते हैं, फिर उसको 7 से डिवाइड कर देते हैं, जो कि आपको नहीं करना होता। आपको क्या करना होता है कि जो मंथ्स होते हैं ना उसमें भी कुछ कोड्स आप बना सकते हैं। जैसे मैंने बताया कि आप नॉर्मली अगर आपका थोड़ा अच्छा एप्टीट्यूड है, आप अच्छे से कैलकुलेशन कर पाते हैं तो आप बहुत ईजिली कर पाएंगे जो चीज़ें मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ। देखो तो जनवरी में कितने होते हैं, 31 डेज होते हैं। अगर आप इसे 7 से डिवाइड करेंगे 28 तक पूरा चला जाएगा, रिमाइंडर कितना जाएगा प्लस तीन, तो आप 31 को ना ऐड करने के बजाय आप सीधे 3 को ऐड कर लीजिए, ठीक है। ऐसे ही फरवरी में क्या होगा, 28 डेज होंगे या फिर 29 होंगे। अगर 28 होंगे तो 0 रिमाइंडर होगा, यानी 0 डेज आप काउंट करेंगे, और अगर 29 होगा तो आप, अ, प्लस वन डे काउंट कर लेंगे। यहाँ तक बात क्लियर है। इसके अलावा मार्च में कितना होता है आपके 31 डेज होते हैं, फिर से आप प्लस तीन काउंट करेंगे, यानी मार्च के 31 डेज ना काउंट करके आप जब आप मार्च का महीने से काउंट कर रहे होंगे, जैसे जनवरी फरवरी मार्च, अगर इस तरह का गैप आ रहा है तो आप सीधे प्लस तीन ऐड करेंगे, ना कि इसके 31 डेज। ऐसे ही अप्रैल में 30 डेज होते हैं, यहाँ पे प्लस टू काउंट करेंगे तो 28 तक पूरा डिवाइड हो जाएगा, 30 का प्लस टू आएगा। मई में 31 होते हैं, फिर से यहाँ पे प्लस थ्री काउंट करेंगे। जून में 30 होते हैं तो प्लस टू काउंट करेंगे। आप समझ रहे हैं, मैं आपको क्या समझाना चाह रहा हूँ, नहीं समझ रहे कोई बात नहीं, मैं आपको इस क्वेश्चन के थ्रू समझाता हूँ, मैं जो आपको समझाना चाहता हूँ। जैसे फिफ्थ जून 2005 को संडे दे रखा है, मान लेते हैं आपसे 9 जुलाई 2008 का पूछा गया क्या दिन पड़ेगा। देखिए 5 जून 2005 से लेके 5 जून 2008 तक, यहाँ तक बात करिए पहले 5 जून 2008 तक क्या है, तो आप बोलेंगे 5 जून 2008 तक तो सर मेरा क्या हो गया, पूरे तीन साल पूरे हो गए और बीच में एक लीप ईयर भी आ गया, आ गया ना 2008 वाला पूरा उसमें कवर हो गया। यहाँ तक बात क्लियर। तो आप बोलेंगे सर प्लस तीन साल तो वो हुए, इसके अलावा प्लस वन मैंने क्यों किया, क्योंकि बीच में एक लीप ईयर आया। यहाँ तक बात क्लियर। लेकिन बच्चों इसके बाद आप देखो कि पाँच जून से लेके आप कहाँ तक आए, पाँच जुलाई तक आए पहले, तो पाँच जून से लेके पाँच जुलाई तक आने में आपका पूरा क्या हुआ, पूरे तीस दिन काउंट होंगे। वो जून वाला महीना चल रहा है, पाँच जून से लेकर पाँच जुलाई तक पूरे तीस दिन हो जाएंगे आपके, हो जाएंगे कि नहीं हो जाएंगे। तो मैंने आपको बताया जून में तीस दिन आप कितने दिन काउंट करेंगे, प्लस टू दिन काउंट कर लेंगे, प्लस टू यहाँ पे काउंट कर लेंगे। इसके अलावा देखिए अभी चार दिन और बचे हैं आपके जुलाई के, ठीक है, पाँच तक की तो बात हुई, अभी नौ तक आपसे पूछा गया है, तो अब आप इसको ऐड कर लीजिए, बहुत ईजिली आप आंसर निकाल पाएंगे। जैसे चार दो छः और तीन और एक चार, कितना हो जाएगा, दस आ जाएगा, दस को आप सात से डिवाइड करेंगे, रिमाइंडर आपका तीन आ जाएगा। अब देखिए कहीं ना कहीं अगर आप डेज डायरेक्ट ऐड करते भाई पाँच जून से लेकर नौ जुलाई तक के आप पूरे डेज निकालते फिर उनको ऐड करते हैं तो दिक्कत हो जाती है। लेकिन अगर आपको इस तरह से पता है कि हम इस तरह से इसको सिंप्लीफाई भी कर सकते हैं तो आप बहुत ईजिली कर पाएंगे। देखिए वजह क्या है पता है हम क्यों इस तरह से कर रहे हैं, ये आप, आप पूछेंगे सर ऐसे क्यों कर रहे हैं आप, आपको वजह बताता हूँ क्या है। फिर देखिए हर सात दिन बाद क्या साइकिल सेम हो जाती है। जैसे जैसे मान लेते हैं अट्ठाईस दिन का अगर कोई महीना है, जैसे फरवरी है, तो उसमें क्या होगा फर्स्ट जो लास्ट डे सेम रहेगा, समझ पूरी साइकिल कंप्लीट होगी सात दिनों की। इसके बाद ही तो आपका दिन चेंज होगा, जो उनतीस तारीख होगी उसमें प्लस वन होगा, तीस तारीख होगी उसमें प्लस टू डे होगा, ठीक है, इस तरह से। तो इसीलिए हम क्या करते हैं इसको इस तरह सिंप्लीफाई फॉर्म में लिख लेते हैं। ओके, एनीवेज रिमाइंडर तीन आए तो संडे में आप प्लस तीन कर लेंगे, तो मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे वेडनेसडे का जाएगा आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ तक बात क्लियर है। मुझे लगता है शायद सेशन थोड़ा लंबा हो रहा है, अगर लंबा हो रहा है तो कोई बात नहीं, बहुत जल्दी सेशन खत्म ही होने वाला है, ज़्यादा कुछ बचा नहीं है। बस अभी हम शायद टाइप टू पर जाने वाले हैं, जिसका नाम है रिपीटिशन ऑफ ईयर या फिर calendar. ओके, चलिए आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, Ram is 375 week older than Sita while Lakshman is 1010 days younger than Sita, ठीक है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ है इस तरीके का, इसलिए मैं आपके लिए लेकर आया हूँ। इफ राम वाज बॉर्न आएगा बच्चा में बॉर्न है, ठीक है, ये गलती से लिख यहाँ पे बॉर्न आएगा, was born on Monday then on which day Lakshman was born, यानी किस दिन लक्ष्मण पैदा हुए। ठीक है, इस क्वेश्चन को हिंदी में पढ़ देता हूँ क्या कह रहा है। ये कह रहा है कि राम जो तीन सौ पिचहत्तर वीक यानी बड़े हैं किससे, सीता से, यानी ओल्डर है, ठीक है, यानी सीता छोटी है, यहाँ से बात क्लियर है। और लक्ष्मण जो है वो सीता से एक हज़ार दस दिन और छोटे हैं, यानी यंगर माने और छोटा होता है, ठीक है। तो थोड़ा बनाते हैं इसको, देखिए मान लेते हैं ये राम है, तीन सौ पिचहत्तर वीक की बात चली। मैंने अभी आपको एक बात समझाई कि अगर वीक जब रिपीट हो जाता है पूरा तो नहीं डेज पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। जैसे जैसे देखिए अगर मान लेते हैं, अगर आप मान लेते हैं आज दिन क्या है, मैं कहता हूँ मंडे, अगर एक हफ्ते बाद पूछूंगा तो मंडे ही आएगा, ठीक है, बात आपको पता ही ना। तो वही मैं कह रहा हूँ कि तीन सौ पिचहत्तर वीक है यहाँ पे, तो जिस दिन राम अगर पैदा हुए मंडे को, यानी सीता भी मंडे को ही पैदा हुए, क्योंकि तीन सौ पचहत्तर पूरे पूरे वीक आ रहे हैं। यहाँ पे सीता लिख लीजिए, ये भी क्या है मंडे है, मंडे को ही पैदा हो रही है। अब मैं समझ रहा हूँ कि काफ़ी सारे बच्चे सारे क्वेश्चन को आराम से कर पाएंगे। तो सीता से अगर हम आगे चले तो देखिए लक्ष्मण आएंगे यहाँ पे, यहाँ पे लक्ष्मण आ गए। अब देखिए लक्ष्मण कब पैदा होंगे आपको निकालना पड़ेगा। तो देखिए एक हज़ार दस दिन का फर्क है, ठीक है। और देखिए एक हज़ार दस को आप पहले क्या करेंगे, सेवन से डिवाइड कर लेंगे। वन जीरो वन जीरो को अगर आप सेवन से डिवाइड करेंगे तो देखिए आप बहुत ईजिली आप डिवाइड कर पाएंगे। आप देखिए वन फोर्टी फोर तक पूरा कट जाएगा और ये कितना जाएगा, वन थाउजेंड एट आ जाएगा आपका। यानी टू कितना आ जाएगा आपका, रिमाइंडर आ जाएगा, टू रिमाइंडर आ रहा है, ठीक है। ये क्या आ रहा है, रिमाइंडर आ रहा है आपका टू, इसमें आप प्लस टू कर लीजिए। अगर आप मंडे में प्लस टू करेंगे तो कितना आएगा, वेडनेसडे आ जाएगा। यानी लक्ष्मण जो आपके वेडनेसडे को पैदा हुए हैं, ठीक है। यहाँ तक बात क्लियर है आपको, कोई डाउट तो नहीं है। तो चलिए आगे चलते हैं और देखते हैं टाइप टू के अब क्वेश्चंस, ठीक है। और ये तो हमारा टाइप वन था पूरा कवर हो गया। मैंने आपको सारी जो बातें थी, जितनी भी आप कह सकते हैं ट्रिक्स हैं या फैक्ट्स हैं जो आपके काम आते हैं एग्जाम में, क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, मैंने आपको सब बता ही दिए हैं, ठीक है। तो आपको इनका यूज करना है। और देखिए आप इसको अगर प्रैक्टिस कर लेंगे ना थोड़ा सा, तो आपको बहुत ईजिली सारी बातें याद हो जाएंगी, ठीक है। चलिए अब आगे चलते हैं, टाइप टू देखते हैं, ओके। तो देखिए अब आ चुके हैं हम टाइप टू पे, और टाइप टू के हमारा रिपीटिशन ऑफ calendar या फिर ईयर। देखिए काफी ईजिएस्ट टाइप है calendar का, कुछ नहीं करना होता आपको, ईयर को केवल फोर से डिवाइड करना होता है, रिमाइंडर देखना होता है और तीन केस बनते हैं, ठीक है। जैसे देखिए अगर आप रिमाइंडर की बात करें, अगर आप किसी नंबर को फोर से डिवाइड करेंगे तो देखिए रिमाइंडर क्या क्या आ सकता है, जीरो आ सकता है, वन आ सकता है, फिर टू या थ्री आ सकता है, ठीक है। जीरो वन एक केस है और टू और थ्री हमारा एक केस है, ठीक है, अलग केस है, तो टोटल तीन केस है। अगर आपने ईयर को फोर से डिवाइड किया और रिमाइंडर आपका जीरो आ गया तो देखिए ईयर आपका ट्वेंटी एट ईयर्स में रिपीट हो जाएगा, अट्ठाईस साल बाद फिर से सेम ईयर यानी सेम उसमें क्या होगा, डेज पड़ेंगे सेम तारीखों पर, ठीक है, तो रिपीट होगा। अगर आपने ईयर को फोर से डिवाइड किया और अगर आपका रिमाइंडर क्या आ जाता है, वन आ जाता है, तो देखिए ईयर आपका क्या होगा, छह साल बाद रिपीट हो जाएगा। इसका मतलब क्या है कि अगर मान लेते हैं आज की तारीख में मंडे, तो छह साल बाद जो ईयर होगा उसमें भी आज की तारीख में मंडे ही होगा, सारी चीजें एज इट इज हो जाएंगी, ठीक है। अगर आपने ईयर को टू या थ्री से लाइक फोर से डिवाइड किया, रिमाइंडर आपका टू या थ्री आ गया, ठीक है, तो देखिए जो आपका ईयर होगा वो ग्यारह साल बाद रिपीट होगा, यानी ग्यारह साल बाद सेम तारीख पर सेम दिन पड़ेगा, ओके। देखिए कुछ क्वेश्चन से मैं आपको सारी बातें समझा देता हूँ, फिर इस टाइप का हम एंड करेंगे, ठीक है, और बहुत ही बेसिक टाइप है ये, ओके। देखिए जैसे यहाँ पे आपका पहला क्वेश्चन है, if fifteen August nineteen forty seven has Friday, then in which year again Friday falls on the same date, यानी दोबारा सेम तारीख को कब फ्राइडे पड़ेगा आपका, ठीक है। तो अगर आप ये पता लगा लेंगे कितने साल बाद ये रिपीट होगा तो आप आराम से बता सकते हैं, और बाकी फिर जो आपके ऑप्शन होंगे वहां से आप टिक कर लेंगे आंसर। तो एनीवेज देखिए जैसे नाइनटीन फोर्टी सेवन है, इसको मैं क्या करूंगा, फोर से डिवाइड करूंगा। अब देखिए काफी सारे बच्चों को मैंने कहा ना अगर एप्टीट्यूड बहुत ही अच्छा होता है तो वो आराम से देख लेंगे सर यहाँ पे तीन रिमाइंडर होगा क्योंकि नाइनटीन फोर्टी फोर तक तो पूरा कट ही रहा है ये, ठीक है। तो क्या होगा नाइनटीन फोर्टी फोर तक पूरा कट जाएगा और क्या आएगा आपको थ्री रिमाइंडर आएगा, ओके। अब देखिए ना अभी आपको बताया अगर तीन रिमाइंडर आएगा आपका तो जो साल आपका ग्यारह साल बाद क्या होगा, रिपीट हो जाएगा, यानी ग्यारह ईयर के बाद। तो ग्यारह साल बाद क्या आएगा, ये नाइनटीन फिफ्टी एट हो जाएगा, और नाइनटीन फिफ्टी एट में क्या होगा, ये पूरा ईयर आपका क्या होगा, मतलब रिपीट हो जाएगा, उसमें क्या होगा पंद्रह अगस्त को फिर से फ्राइडे होगा ही होगा, ओके। चलिए अगला देखिए, जैसे कह रहा है which year has the same calendar as of nineteen ninety one. अब देखिए अगेन नाइनटीन नाइनटी वन का आप डिवाइड कर लीजिए फोर से, करेंगे डिवाइड, कितना आएगा आपका रिमाइंडर, आपका अगेन रिमाइंडर कितना है, थ्री आ रहा है, कितना आ रहा है, थ्री आ रहा है। अगर थ्री रिमाइंडर आ रहा है आपका तो आप मुझे एक बात बताइए, अगर थ्री रिमाइंडर आएगा तो आपका साल फिर से अगेन ग्यारह साल बाद रिपीट होगा, और ग्यारह साल का मतलब क्या है कि आपका दो हज़ार दो, दो हज़ार दो में फिर से क्या होगा? सेम calendar होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, जैसे which year has the same calendar of 1992। अब देखिए अगर आप 1992 को डिवाइड करेंगे पूरी तरह से, अगर आप डिवाइड करेंगे तो आप देखेंगे जीरो रिमाइंडर आएगा। क्या आएगा? जीरो रिमाइंडर आ जाएगा, ये पूरा कट जाएगा। बात क्लियर है। अब अगर जीरो रिमाइंडर आएगा तो मैंने बताया था आपको साल कितने साल बाद रिपीट होगा, 28 सालों के बाद रिपीट होगा, यानी बात क्लियर है। तो आप क्या करेंगे, 1992 में ऐड कर लेंगे 28। अब अगर इसमें आप 28 ऐड करेंगे तो आप देखेंगे कितना आ जाएगा आपका, 2020 आ जाएगा। यानी 2020 का जो calendar था वो सेम था एज ऑफ 1992। बात क्लियर है। तो इस तरह से आपका एक क्वेश्चन आता है एग्जाम में और बहुत ही इजीली आप फोर से डिवाइड करके और रिमाइंडर देख के आंसर कर सकते हैं, ठीक है। तो ये तो था हमारा टाइप टू, इसको भी हमने अच्छे से कवर कर लिया। हमने देखिए हमने टाइप वन टाइप टू पूरी तरह से कवर कर लिया, सारी बातें जान ली। अब बचा आपका टाइप थ्री, ठीक है, जो कि one of the major type है इन तीन टाइप्स में से, ठीक है। तो देखिए टाइप थ्री के आपका रियल calendar बेस्ड उससे कम ही सवाल आते हैं, ओके, आपको पता ही, मैंने बता भी दिया था शुरू में, बट फिर भी हम पढ़ेंगे उसे नेक्स्ट सेशन में, क्योंकि देखिए उसमें बहुत सारे कोड्स नंबर्स आपको याद करने पड़ेंगे और मैं चाहता हूँ बिल्कुल फ्रेश सेशन से आप उसको जाने, बिल्कुल फ्रेश माइंड से बैठ के उसे पढ़ें, ठीक है। एनीवे देखिए जाने से पहले मैं आपको एक बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट बताना चाहता हूँ कि देखिए जो आपका क्या होता है, ट्यूसडे होता है, एक फिर दिन है आपका सैटरडे, और एक दिन और कौन सा होता है, हाँ एक दिन होता है आपका थर्सडे। ये तीन दिन आप ध्यान रखने ये तीन दिन जो होते हैं ना आपके, कभी भी लास्ट डे नहीं हो सकते सेंचुरी के। जो आपका सेंचुरी वाला ईयर पड़ता है, जैसे 1900 है, 2000 है, आप मैच भी कर लीजिएगा, आप कभी calendar खोलिएगा अपने फोन में, देखिएगा पुराने कैलेंडर्स, आप देखिए जो लास्ट डे होगा ना सेंचुरी का, वो कभी भी ट्यूसडे, सैटरडे और थर्सडे होएगा ही नहीं, कभी भी नहीं होगा, ठीक है, हो ही नहीं सकता, ओके। तो एक अच्छा सा फैक्ट आपको ध्यान रखना है, क्या पता कल को एमसीक्यू में इसी से कुछ क्वेश्चन बना दे Reasoning में और आपसे सवाल पूछ ले, कहीं भी क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है, आपको ध्यान रखना है। तो एनीवेज देखिए ये था हमारा type one and type two, type three अगले सेशन में करेंगे, मैंने बता ही दिया। बाकी मैंने पूरी कोशिश करी लाइवली तरीके से और बिल्कुल विविडली तरीके से आपको मैं समझा पाऊँ, बिल्कुल आपके जहन में बात उतार। बाकी मैंने सोचा कि मैं आपको कल पार्ट टू दे दूं calendar का ही, और डाइस का भी एक पार्ट आपको मिल जाए। मैं देखा मैंने डाइस के कुछ शॉर्ट्स डालते, बच्चे पता नहीं कुछ भी लिखते हैं वहाँ पे, उन्हें कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं, बट की काफ़ी अप्रेज भी किया आप लोगों ने। तो जिस तरीके से आपने उसको प्रेज किया है, उसको लाइक सराहा है, तो आप इस वाले कंटेंट को भी सराहिएगा, ठीक है। और मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि और बेहतर तरीके से मैं आपको कंटेंट डिलीवरी कर सकूँ। चलिए मिलते हैं अगले सेशन में, बाय, ठीक है, ध्यान रखिएगा अपना।